इमेज दी थी और इमेज को इसने बहुत अच्छे से कैप्शन किया है a man and a woman standing next to each other. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया complete end to end NLP based project लेके आया हूँ। इस प्रोजेक्ट का नाम है इमेज कैप्शनर। इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, हम एक इमेज देते हैं और ये बेसिकली एक वेब ऐप है और बैकएंड में आपका एक मॉडल होस्टेड है, ये आपको इस इमेज को कैप्शन करके देगा। तो आज की वीडियो की चलो शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये प्रोजेक्ट जो है आप अपने स्कूल या कॉलेज असाइनमेंट के लिए, फाइनल ईयर प्रोजेक्ट के लिए या फिर जो है अपनी पर्सनल लर्निंग के लिए, आप इनमें से किसी पर्पज़ के लिए भी आप यूज कर सकते हैं। को Source Code चाहिए तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिंड कमेंट में अवेलेबल है। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, आज की वीडियो में हम सबसे पहले कवर करेंगे डेमो, उसके बाद हम कवर करेंगे आर्किटेक्चर और उसके बाद हम एक क्विक कोड वर्क थ्रू करेंगे। तो चलिए सबसे पहले डेमो से शुरुआत करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, ये एक बेसिकली वेब ऐप है। वेब ऐप बेसिकली इसके फ्रंट एंड में एक वेब ऐप है और बैक एंड में जो है ये फ्लास्क में रनिंग है और उसमें जो है हमने एक pre trained मॉडल को होस्ट किया है जो कि आपकी बेसिकली इमेज को कैप्शन करता है। तो इसमें बेसिकली आपको करना क्या है, यहाँ से आपको कोई भी एक सैंपल इमेज देनी है जिसको आप कैप्शन करवाना चाह रहे हैं। यहाँ पे मैंने कुछ सैंपल इमेजेस रख ली हैं और लेट्स किसी एक पर्टिकुलर इमेज के साथ शुरुआत करते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे इमेज को जो है चूज करेंगे उसका प्रीव्यू आ जाएगा और जैसे ही आप इसको कैप्शन हिट करेंगे तो एक REST एपीआई रिक्वेस्ट जाती है बैकएंड में फ्लास्क सर्वर के पास और फिर वो उसको इंटरसेप्ट करके मॉडल को देता है और फिर जो है मॉडल उसको बेसिकली डिकोड करके इसको जो है कैप्शन करके देता है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं, ये मैंने एक इमेज दी थी और इमेज को इसने बहुत अच्छे से कैप्शन किया है, a man and a woman standing next to each other. ऐसे ही मैं अगर आपको एक और सैंपल इमेज सैंपल ट्राई करवा देता हूँ, दूसरी एक सैंपल इमेज के साथ जो है ट्राई करते हैं। लेट्स से यहाँ से मैं ये वाली इमेज चूज कर लेता हूँ और मैं बोलता हूँ कि कैप्शन इट, तो ये इसके लिए भी एक न्यू कैप्शन जनरेट करेगा। इमेज को स्टडी करता है मॉडल और देन अकॉर्डिंगली इट डिटेक्ट्स की बेसिकली वो किस चीज़ की इमेज है और उसके लिए कैप्शन जनरेट करता है। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसने यहाँ पे जनरेट कर दिया a herd of elephant standing on top of a lush green field, जो कि बिल्कुल करेक्ट इमेज है। जो भी इसने डिस्क्रिप्शन दिया है इमेज का, इमेज की कैप्शन जनरेट किया, वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है। उसके बाद जो नेक्स्ट सेकंड थिंग है, उसके बाद हम चलते हैं आर्किटेक्चर के ऊपर। आर्किटेक्चर भी जो है मैं इसको बहुत प्लेन लैंग्वेज में आपको समझाऊँगा ताकि आपको अच्छे से समझ पाएँ। आर्किटेक्चर में बेसिकली मैं अगर प्लेन लैंग्वेज में बात करूं, एक फ्रंट एंड है आपका और एक बैक एंड है। फ्रंट एंड बेसिकली आपका सारा जो इस टेक स्टैक के ऊपर बेस्ड है, HTML, JavaScript और CSS। और यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं, it runs on any of these browsers. उसके बाद जो है मिडल वेयर में आपकी जो REST APIs हैं, REST APIs कॉल जाती हैं बैकएंड के ऊपर। बैकएंड हमारा फ्लास्क सर्वर में होस्टेड है और which basically take which basically host our pre trained NLP model. So बेसिकली होता क्या है कि जैसे ही यहाँ से एक इमेज जाती है, इमेज को बाइट्स की फॉर्म में और बेसिकली मैट्रिक्स की फॉर्म में जो है वन जीरो की मैट्रिक्स की फॉर्म में मॉडल को देते हैं। मॉडल उसको कंस्टिट्यूट करता है एंड इट अंडरस्टैंड्स कि वो इमेज किस चीज़ की है, और उस इमेज को कंस्टिट्यूट करने के बाद then it generates the description for that image. और फिर वापस से जो है वो जब वो डिस्क्रिप्शन जनरेट कर देता है, वापस से बैकएंड जो है फ्रंट एंड को एपीआई कॉल के थ्रू जो है रिस्पॉन्स दे देता है और हम जो है फिर उसके ऊपर रेंडर करवा देते हैं। सो, बहुत ज़्यादा मैंने इसको कॉम्प्लेक्स बनाया नहीं है, सिंपल रखा है ताकि आप चीज़ों को रिलेट कर पाए कि आर्किटेक्चर बेसिकली चीज़ें कैसे काम कर रही हैं एक दूसरे के साथ, फ्रंट एंड क्या है, बैक एंड क्या है, क्या टेक्स्ट है, मॉडल कौन सा होस्टेड है एंड ऑल दोज डिटेल. उसके बाद जो है ये हमारा हो गया डेमो और उसके बाद आर्किटेक्चर हो गया। अब जो है हम नेक्स्ट हम जाते हैं Source Code के वॉक थ्रू के ऊपर। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर, ये जो है बेसिकली यहाँ पे मैंने रूट फोल्डर है, इस रूट फोल्डर में हमारी कुछ फाइल्स हैं। यहाँ पे requirements dot T X T, requirement dot T X T में हमारी जो है all the dependencies are mentioned which are required to run this model. उसके बाद रीडमी फाइल है, रीडमी फाइल में बेसिकली जैसा आप देख पा रहे हैं इसमें स्टेप्स हैं, एनवायरनमेंट को कैसे आपको कैसे सेटअप करना है एंड ऑल दोज डिटेल. जैसे आप यहाँ पे देख पाएंगे कि Image To Text कम सेट वो है आपका जो project है और एनवायरनमेंट कैसे सेटअप करना है, क्या क्या डिटेल है कैसे। एंड उसके बाद जो है हम आते हैं backend के ऊपर। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, ये वाली फाइल को क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे क्लोज करने के बाद ये मेरी backend की फाइल है, app dot P Y file. Major file, इसका मेजर फाइल backend में यही है। उसके बाद जो है जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं एक मेथड है get image to text model. So basically हम क्या कर रहे हैं कि एक हम pre trained मॉडल का यूज कर रहे हैं। हम मोड पहले मॉडल को लोड करते हैं, उसके फीचर एक्सट्रैक्टर को लोड करते हैं, टोकनाइजर को लोड करते हैं। ये तीनों हमें चाहिए क्योंकि जब हम इमेज देते हैं, इमेज को स्टडी करने के लिए, इमेज के फीचर एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमें फीचर एक्सट्रैक्टर चाहिए और टोकनाइजर चाहिए, बेसिकली उसको टोकन्स की फॉर्म में क्रिएट करके दोबारा से मॉडल को देने के लिए। और मॉडल हम जो है बेसिकली हमारा जो मेन मॉडल जो है pre trained मॉडल है वो है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये ये वाला कोड जो है अगर आपके पास जीपीयू है जीपीयू पे भी चलेगा और सीपीयू है तो सीपीयू पे भी चलेगा। जीपीयू पे थोड़ा ज़्यादा फास्ट प्रोसेसिंग होगी और सीपीयू पे थोड़ा स्लो प्रोसेसिंग होगी। उसके बाद यहाँ पे प्रेडिक्शन का स्टेप है, कैसे हम प्रेडिक्ट करते हैं इमेज को टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट करते हैं एंड ऑल दोज डिटेल्स. जैसे ही प्रेडिक्ट का स्टेप आता है तो वो प्रेडिक्शंस को रिटर्न कर देता है और रिटर्न करके हम जो है आपको यहाँ पे जो हमारे एपीआई के थ्रू जो है रिटर्न कर देते हैं। यहाँ पे जो है कैप्शन एट का एक मेथड लिखा हुआ है और फिर जो है हम यहाँ से उसको एज ए वो कर देते हैं। उसके बाद जो है अगर मैं एक क्विक वॉक थ्रू करवाऊं जो फ्रंट एंड में जो हमने CSS और वो सब लिखा हुआ है, क्योंकि एक सैंपल project है, तो most of the details about the front end lies into this major file. So यहाँ पे जो हमारा फ्रंट एंड का कोड है, JavaScript, HTML, इस कोड एक सिंपल आप ऐसे समझ लीजिए कि एक फ्रंट एंड है, HTML, CSS है, JavaScript है। इसको जो है मैं one by one majorly cover नहीं करने वाला हूँ, but I hope it make sense कि क्योंकि ये बहुत बड़ी फाइल है, इसको आप वो नहीं कर सकते। यहाँ पे स्टैटिक के अंदर आपकी कुछ इमेजेस हैं जो जैसे ही आप, आप अपने मॉडल को बेसिकली देते हो वो एक लोकल कॉपी बना के रख लेता है और वो यहाँ पे स्टोर हो जाती है। So most of the major details जो है कोड की वो यही है। और ओके, तो आपका ये हो गया आपका जो कोड वॉक थ्रू। इसके अलावा I think we have covered the architecture part, the demo and the source code as well. अगर आप इस project को अपने किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाह रहे हैं, आप पिन कमेंट में जाइए या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। And for the next video, till the next video, bye bye, take care, stay tuned for more such interesting videos on AIML and uh, related projects. Thank you for watching.